जय श्री कृष्ण सभी को मेरा। फ्रेंड्स, आज पुरुषोत्तम मास का दूसरा दिन है और आज खीर के दान का बहुत बड़ा महत्व है। वो पात्र के साथ दान करना है तो चलो बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने एक बड़ी कढ़ाई ले ली है, उसमें एक लीटर जितना दूध ले लिया है। आ, आप फुल फैट क्रीम या जो भी आपके घर में आता है वो ले सकते हैं। फिर पौन कटोरी चावल लिए हैं, उसको दो बार अच्छे से पानी डाल के अच्छे से धो लिया। हमने दूध चढ़ा दिया है बॉईल होने के लिए और ये दो बार धो लिए है चावल। इसको हम हल्का सा मिक्सी में हल्का सा बारीक कर लेंगे, यानी एकदम बारीक चूरा भी नहीं करना है, दो दो टुकड़े में होना चाहिए, सब बारीक कर लेंगे। तो उससे क्या होंगी, खीर बढ़िया से गाढ़ी गाढ़ी बनेगी और बहुत टेस्टी लगती है ऐसी खीर। तो ये चावल के आधे आधे लगभग टुकड़े हो गए हैं। अब हम ये पूरे चावल हमारे खीर में डाल देंगे। खीर भी पकेंगी यानी दूध भी पकेगा, साथ साथ में हमारे चावल भी पक जाएँगे। पूरी प्रोसेस को टाइम लगेगा कम से कम 25 से 30 मिनट। तो वो खीर को मीडियम या लो फ्लेम पे चढ़ा के रख दे और बीच बीच में उसको ऐसे चलाते रहे। तो अभी चावल पकना शुरू हुए हैं और 20-25 मिनट के बाद में उसके पहले ही हम क्या डाल देंगे इसमें थोड़ा सा केसर, जिससे खीर का कलर बहुत सुंदर आएगा। अगर केसर नहीं है तो आप कोई फूड कलर इस्तेमाल कर सकते हो, वो भी नहीं चाहिए तो कोई नहीं, उसमें नहीं भी डाले तो चलेगा। अब देखिए हमारी खीर 25 से 30 मिनट बाद बहुत सारी पक गई है। तब हमने इसमें डाल दिए काजू, बादाम और थोड़े से पिस्ता। आप ये पहले डालोगे तो वो काजू बादाम पूरे पक जाते हैं तो वो क्रंची टेस्ट नहीं आता, इसलिए जब मैं खीर पक जाती है तब मैं काजू बादाम इसके अंदर ऐड करती हूँ। अब हम पाँच से सात मिनट और इसको खीर को हिलाते हुए पकाएंगे और साथ में अब हम इसमें डालेंगे, जब खीर पक जाए, आपकी खीर जितनी आपको गाढ़ी चाहिए उतनी हो जाए। देखो अभी लगभग 35 मिनट में अच्छे से पक गई है, तब हम उसमें डालेंगे शक्कर। तो एक लीटर दूध में आठ चम्मच शक्कर का अंदाज रखिए और उतना ही मैंने शक्कर इसके अंदर अभी डाला है। अब ये शक्कर डाल के हम पाँच मिनट तक के हिलाते हुए पकाएंगे और सबसे आखिरी में हम डालेंगे इसमें इलायची पाउडर और बढ़िया सी खुशबू आएंगी इलायची पाउडर से। अगर इलायची पाउडर नहीं है, केवड़ा एसेंस डाल सकते हैं, उससे भी अच्छा लगता है। तो बढ़िया से हमारी खीर तैयार है और इसको एक डिब्बे में, कटोरे में, जिसमें भी आपको दान करना है वो दान करने के लिए डालिए। बढ़िया से उसके ऊपर बादाम और पिस्ता गार्निश कीजिए और इसको पुरुषोत्तम मास में आज के दूसरे दिन में दान करने का बहुत बड़ा महत्व है। तो उस पर रुपया रखकर, हाथ घुमाकर, मूली बांधकर इसको आप दान कीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और वीडियो देखेंगे पुरुषोत्तम मास के रोज़। Thank you for watching. फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सबको जय श्री कृष्ण।